शहर के बहोड़ापुर क्षेत्र में अमरा पर्वत की चोटी पर एक बड़ी सी मज़ार बनी हुई है। यहाँ तक पहुँचने का रास्ता काफ़ी दुर्गम है। इस मज़ार को सौदागरों की मज़ार के नाम से जाना जाता है। यहाँ रहने वाले गद्दी नशीन इशरत खान ने बताया कि यह मज़ार अरब के रहने वाले दो भाइयों इब्राहिम सैयद और इब्राहिम सैयद की है। तो आइए जानते हैं इस मज़ार के बारे में।
ये ब्राह्म सैयद की मज़ार है। अरब के रहने वाले हैं, सौदागर हैं ये। इनका जहाज़ समुद्र में डूब रहा था। इनने बाबा कपूर साहब को याद किया। तो इनका जहाज़ बाबा कपूर साहब ने कांधा लगाया। जब उनका जहाज़ निकला, एक टापू पर रुक गया। मगर टापू पर इनने अपना चबूतरा बनाया था स्थान रुकने का। उसके बाद ये जहाँ आए थे तो बाबा कपूर साहब ने पर्दा कर लिया। फिर ये उनके बाद तीजे से लौटे तो इनने कहा, कहने लगे अब मैं भी घर नहीं जाऊँगा। जब मेरे गुरु नहीं रहे, कहने लगे तो मैं घर जाके क्या करूँगा, दुनियादारी छोड़ता हूँ। अब इनको यहाँ पे बरसों बीत गए थे इस जगह पे। तब इनका भाई इनको ढूंढता हुआ आया तो उनने देखा भाई कहने लगे इबादत में लगा हुआ है, कहने लगे मैं भी घर नहीं जा रहा, मैं भी यहीं रुकूँगा। दोनों भाइयों ने यहीं पर्दा किया है, इसलिए ये मज़ार उन्हीं का है। दोनों भाई हैं, इब्राहिम सैयद, ब्राह्म सैयद।
इतने दुर्गम मार्ग में भी लोग यहाँ पर दर्शन करने आते हैं और अपनी मनौती मांगते हैं। बताया जाता है कि यह मज़ार काफ़ी प्राचीन है और यह मज़ार दो भाइयों की बनी हुई है। यहाँ पर पास ही एक बावड़ी है जिसमें अब पानी नहीं है, लेकिन बताया जाता है कि बरसात के समय यह एक बेहद रमणीय स्थल में परिवर्तित हो जाता है, जहाँ पहाड़ों से गिरने वाला पानी सीधे बावड़ी में झरने के रूप में दिखाई देता है, जिससे यह स्थान बेहद रमणीय बन जाता है। इतना ही नहीं, यहाँ पर दर्शन करने से आपकी हर मनौती पूरी होती है। गद्दी नशीन की माने तो यह मज़ार बेहद प्राचीन है, जहाँ अरब के दो सौदागर भाइयों ने अल्लाह की इबादत करते करते पर्दा कर लिया था।
अब हमको सुनते हुए 500 साल हो चुके हैं। जी उसी पीरियड में नहीं बनाई है, जिसमें पानी भरा रहता था। पानी जब से सूख गया उसमें पानी रुकता नहीं है। अब अपने देखने के लिए वो खाली है, लेकिन बुजुर्गों की नज़र से देखो तो भरी है पूरी। हमको तो पूरी उम्र यहीं हो गई, क्योंकि बचपन से ही यहीं आते जाते रहे। अब इनने हमको बुला लिया है जहाँ पे अपने पास अपनी सेवा में, तो हम उनकी सेवा में लगे हुए हैं। अब जैसे भी सेवा है अपनी चल रही है जहाँ पे।
यहाँ आने वाले लोगों की माने तो यहाँ पर आकर वे अपने आप को प्रकृति के काफ़ी नज़दीक महसूस करते हैं और यहाँ पर मिलने वाली शांति में एक अलग ही सुकून होता है। विजय राठौर, News18 ग्वालियर।